पढ़ो लिखो भाई मेरी बैना पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो भाई मेरी बैना पढ़ो लिखो जी आ आ इए का खगगा पड़ो लिखो जी पड़ो लिख कर तुम सब साथी बन जाओ हुशियार बहना बन जाओ हुशियार पड़ो लिखो लिखो बन जाओ हुशियार अक्षर ग्यान की दीप जलालो कट जाए अंधियारा पड़ो लिखो भाई निरक्षर ता एक अभिशाप है और आज प्रतेग दूसरा भारतिये निरक्षर है हमें इस अभिशाप को मिटाना है पुरे देश को साक्षर बनाना है ये एक बड़ी चुनौती है किसी भी राष्ट्र के लिए इससे बड़ी चुनौती और क्या हो सकती है है ये तुरी e 세상 that extract कर बड़ी अनौकूलंग और फन्वे सिर्म वाठकूलंग आजु विए dadari और म lies उनौकूलंग कि लेंगे सिर्चर बीचाइ ये ये इंतिकर अंस 넣 चुनौम है इए वेपिस राष्ट काइंस specially relevant to the local circumstances that one can achieve success. लेकिन क्या राष्ट्रिय साक्षर्टा मिशन इन उदेश्यों में काम्याब हो सका? हमने पूछा राष्ट्रिय साक्षर्टा मिशन के महानिरेशक भासकर चैटर जी से. कंपेंस. व। लेकर अश। बढ restor एसे काम्याभी का प्रतीक आड़ती था करना उर्थ परेहिए। जिला जाबुआ कभी सरवाधिक निरक्षर आज साक्षरता के नए शिखर पर इस इलाके की पहचान सिर्फ यहीं कि पढ़ाई लिखाई की बात हो तो देश में सबसे पीछे और जनसंख्या वृद्धी अपराद और शिशु मृत्युदर के आंकड़े हो तो मध्य अधिकांश जो स्वास्त के इशूज है वो अज्यानता से जुड़े हुए है और जहाबा जिले में जहां लिट्रेसी सबसे कम है पूरे देश में और जहां पर की सारी बसाहट बहुत छितरी छितरी फैली फैली हुई है तेरा सुचपन गाउं है परंतु आथ हजार हैं इसके कारण से कोई भी संदेश को प्रभावी तोर पर पहुंचाना बहुत कथिन हो गया था छागूा थागुमा पर्वाज हो जागा भाए प्रभावी तोर प्रषी में फॉपस्वित खाली है चांट गाँज हैं तो सबस्वें लुटी अरगाश यहां प्रिच्पन हैं तो एक्यांट लुटतिंग खाली हमें वो चलता था औरवे से भूके मरके मारे बाहर चले जाते थे पहले एक एक परिवार में आठाट दद्दस बाल बच्चे होते थे अपरे समको समझते नहीं थे ये तस्वीर का एक पहलू है आज आखड़े बदल चुके हैं पहले याँ पढ़ने लिखने को कभी प्रात्मिकता के तौर पर नहीं लिया जाता था 13 प्रतिशत की नियुंतम साक्षरता दरवाले इस जिले में मात्र 6 प्रतिशत औरते ही पढ़ सकी थी आज जाबुआ के कुल 1356 गाउं में 1500 प्रात्मिक शालाएं और 1269 आंगन वाडियां हैं प्राण शिक्षा में तो उपस्तिती शत प्रतिशत है कभी अनपढ़ रही औरते आज सफल सरपंच हैं जो कभी अपराद करते थे वे ही आज शिक्षा का प्रकाश बांटते हैं अपना पोरे सवरा सोर्रें बद्दान काडोन का निका दे अपड़ी स्कूले काडोन हमारे जाओं में इसकूल होने के कारण अब बच्चों को ईसकूल भेज रहे लड़के और लड़कीयों के लिए अब हमारा लोग थोड़ा समझदार हो गए हैं और अब दारोपिना लोगों ने सोड़ दिया है तो अब हमारे गाउं का विकाद थोड़ा बढ़िया हो रहा है इटिर दो साल पहले जब साक्षरता की छाब जाबूआ कि इंदिवारों पर पड़ी तो स्थितिया सच्मुच बहुत विश्वम थी जटल, पढ़ारी, भुगोल और उस पर छितरी हुई आबादी यहां के विकास में आज भी सबसे बड़ी बादा है प्रियान में प्रतिशत आबादी यहां गाउं में रहती है कुल आबादी का 80 प्रतिशत हिस्सा आदिवासी भीलों का है एक अरसे से जंगल ही इनके जीवन यापन का साधन रहे हैं जब जंगल नहीं रहे तो भूक और गरीबी का दंश इन्हें जेलना ही था उससे बन बहुत बिगडी स्थिती में पहुंच गया हैं अब हला दिया है कि ज़िया का दभी कुछ बंटों निर्वनी करन हो गए हैं जहां दों यहां से बन चेट रहे हैं डंगल इसे में साक्षर्टा की रोश्णी बाटना जितना मुश्किल था उतना ही जरूरी भी राष्ट्रिय साक्षर्टा मिशन के लिए यह एक बड़ी चुनाती थी मिशन के विवस्थापकों ने समझदारी से काम लिया और लोगों की श्रद्धा और विश्वास को ही निरक्षर्टा के खिलाफ अपना हतियार बनाया गाउं गाउं में आखर देव की स्थापना की आखर देव यानि साक्षर्टा का देवता इस अनोकी परिकल्पना ने तो यहां कमाल ही कर दिया लोग आखर देव को ही नहीं बलकि साक्षर्टा के कारे करताओं को भी पूजने लगे शिक्षा के प्रती उत्साह यहां चरम सीमा पर है क्लास में उपस्थिती बढ़ी है लोगों में उत्साह बढ़ा है बच्चे स्कूल आने लगे हैं और अब जब चुकि शिक्षा में लोगों की रुच बढ़ी है साक्षर्टा अभियान जो रात में चल रहा है उसमें लोगों की संख्या बढ़ी है साक्षर्टा मिशन ने साक्षर्टा अभियान को और रुचिकर बनाने के लिहाद से नाटे मंडलियां बनाई है इस पूरे प्रयास में शिक्षक सामाख्या कारे क्रमों की भूमिका को नकारा नहीं जा सकता शिक्षक सामाख्या कारे क्रमों के जरिये ही शिक्षक के तौर तरीकों को इन आदिवासियों के अनुकूल बनाया जा सका यह जरूरी भी था साक्षर्ता के कठिन प्रयासों ने यहां जिन्दगी का माइने ही बदल कर रख दिया है चाहे वो हमारे हेल्थ के प्रोग्राम्स हैं चाहे वो हमारे परियावरन संबंदी प्रोग्राम्स हैं चाहे वाटरशेट संबंदी प्रोग्राम्स हैं संयुत बन समीतियों के गठन संबंदी प्रोग्राम्स हैं या महिलाओं को ताकत देने के प्रोग्राम्स हैं उन सब में इसका परिणाम परिलक्षित हुआ है, इसके साथ साथ हमने समाजिक बुराईयां नशाबंदी है और अंदविश्वास हैं, इसके प्रती भी लोगों में काफी चेतना इनसाक्षता अभियान के मात्यम से की है प्रेन डकैती के लिए कुख्याद गैंग का सरगना चैन सिंग अब खुद तो पढ़ता ही है, औरों को भी पढ़ने को कहता है शराबी बच्चु को तो शराब से ही घ्रणा हो गई यह बजला है जिसने कभी साक्षरता कारेकरताओं पर पत्थर फैंके गालियां दी वही बजला अब साक्षरता कारेकरताओं में ना सिर्फ शामिल होता है बलकि पढ़ता भी है शराब और अपरात के लिए बदनाम रहे गाउन ढंढ़निया की उर्मा भाई आज एक सफल सरपंच है उर्मा भाई के मन में गजब का आत्म विश्वास और विचारों में गजब की जागरती है बेश के सरवाधिक निरक्षर जिला जाबुआ की धरती है आज अक्षरा है साक्षरता प्रयासों की इससे बड़ी सफलता और क्या हो सकती है नतनी न लईयो जुमका न लईयो जहां अगस्त 1995 तक 343 जिलों के शामिल होने से संपून साक्षरता अभियान को विस्तार मिला है वहीं उत्तर प्रदेश का उत्तरांचल भी इससे अचूता नहीं है दुनिया इस इलाके को अलक नंदा की प्रभा के लिए जानती है पुरान कहते हैं भगिरत के गंभीर प्रयासों से गंगा अवतरत हुई ये सच हो ना हो लेकिन ये बात सद्ध जरूर है कि शिवालिक के इन परवश रंकलाओं के बीच यहां आज दूसरे भगिरत हैं एक दूसरी गंगा है ज्यान की गंगा ये दूसरी गंगा कैसी है ये दूसरे भगिरत कौन है ये दूसरे भगिरत हैं गाउं गाउं में साक्षरता की मशाल जगाते चमोली के ये नन्ने नन्ने बच्चे और नौजवान ये दूसरी गंगा है अंध विश्वास और अज्यानता के बीच अपना रास्ता बनाती राश्ट्रिय साक्षरता मिशन की टोलियां पढ़ने पढ़ाने की इन कोशिशों का परिणाम ये है कि तीन बरस पहले सत्तर हजार निरक्षरों वाला चमोली आज साक्षर है जितने हमारे इनरोल हुए हैं पंजी किरत हुए हैं जो हमारे निरक्षरों वो टोटल है हमारे हैं 84,676 जिन में से हैं हमारे पुरुस हैं 15,187 महिला हैं 69,489 और इन में से स्थी हैं 22,203 एस्थी हैं 15,31 ये लोग हमारे जो निरक्षर हैं ये पंजी किरत हैं इन में से जिनोंने book first complete किया है जिनोंने बाग एक गड़ परिविश्छा बाग एक पडली है वह है 6591 जो पढ़ रहे हैं बाग एक को वह हैं 18085 बाग दौ पढ़ रहे हैं जो जिनोंन बिल्कुल complete कर दी है वह एउ 90206 यह परिवर्तन राष्ट्रे साक्षरता मिशन के अथक प्रयासों का परिणाम है इस कोशिश में सबसे पहले गाउव पंचायत से लेकर ब्लॉक और जिलास्तर तक सर्वेक्षन किया गया उत्तर प्रदेश के इस सिमान जंपद में सर्वेक्षन के दोरा अर्शिक्षा ही नहीं, शेत्र में फैली विभिन, भ्रांतियों और विसंगतियों के बारे में भी विस्तरत जानकारी मिली। चुंकि स्कूल के चात्र चात्रा ही सरवादिक साक्षर थे, इसलिए इन्हें ही साक्षरता अभियान का माध्यम बनाया गया। इन्हें भगिरत का नाम दिया गया। भगिरत शब में लोगों की पहले से ही आस्था थी, इसलिए समझाना कुछ आसान हो गया। कमला ने तो कभी सोचा ही न था कि वह कभी पढ़ेगी। इसे पश्टावा है कि माने पढ़ाया क्यों नहीं। जब हमको गुसा आता है तो हमको क्यों नहीं पढ़ाया। लड़कों को लख नौ पढ़ाया, इलाबाद पढ़ाया। बड़े बड़े आफसर है। अर हमको लड़की आई तो हमको नहीं पढ़ाया। भाया भी जा रहे, भोजी भी जा रहे, भोजी भी जा रहे। जा रहे जेठ जठा नीरे पढ़ने चलियो राजा। अब ये जानना महत्वपून है कि साक्षर्ता को बढ़ावाय देने की तमाम योजनाएं समाज के विभिन पहलूं को किस तरह प्रभावित करती हैं। प्रिंसिपली जा रहे बेन अब तो अद्रेस आसेंस तो ली फोर हिंदी स्पीकिंग इस अफ बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, अमधिप्रदेश प्रिंट तरहं प्रिंसाई लिखन को अजसित्वी कि वह Hetais संने समाग VäDowni बें को फॉनिज से ले ए मद्साएं मधनमन अब हैं। वह प्रप्राववैम। छी स्पीय प्रिंस प्रभाव एिस त्री बिर्म मेंन पोफस्ट प्रिंदीज की आत्रीज़ साक्षर्टा के प्रभाव को ज्यादा करीब से देखना है तो बिहार के जार्खंड के जंगलों में चलना होगा नितर हाट की तराई की काली कोईला खदानों में शिक्षा की तस्वीर इतनी उजली हो सकती है ऐसा कभी किसी ने सोचा भी ना होगा कारण की जार्खंड के ये जंगल बाहरी दुनिया से कभी इसकदर कटे हुए थे कि यहां रहने वाले आदिवासियों के बच्चे जूते की पच्चाब भर से दूर भागते थे आज ये दूसरे जागरूग बच्चों की तरह स्कूलों में पढ़ते हैं पर देशियों से खुल कर बात करते हैं श्रम, सफाई और परियावरन का महत्व समझते हैं इतना ही नहीं अब तो ये खुद आगे बढ़कर शिक्षा का नारा भी बुलंद करने लगे हैं ता प्र नियादी शिक्षा को प्रात्मित्ता के तौर पर लिया गया चक्रिये विकास प्रणाली की अवधारना को कारिक्रम का आधार बनाया गया ये प्रणाली समगर विकास की प्रणाली है शिक्षा जहां इनकी जिंदगी का महत्वपून हिस्सा बन गई है वहीं ये चात्र प्रती भी जागरूख हैं आसपास के परेयावरण की भी इन्हें कम चिंता नहीं है जो नहीं पढ़ पाते थे जिनकी पढ़ने में रुची नहीं है उनके लिए श्रम निकेतन है इसका उदेशे बच्चों को इस लाइक बनाना है जिससे ये अपनी रोजी रोटी खुद कमा सकें बाहरी दुनिया से संचार स्थापित करने में अब इन्हें कोई जिजक नहीं होती यहां जंजातिय ओलंपिक का आयोजन जंगल में मंगल कर देनी जैसी एक घटना तो है ही वनवासियों में विक्सित संगठनात्मक प्रवित्ती का भी ग्योतक है शिक्षा के प्रसार ने बच्चे ही नहीं बड़ों की जिंदगी को भी प्रभावित किया है कहना ना होगा कि साक्षरता प्रयासों के बाद अब यहां एक नई दुनिया है लोगों के पास काम है और बच्चों के पास एक सुखत भविश्य संजोने के अफसर जो हम पढ़ेंगे फिर ना चलेंगे आज साड़े साथ करोड निरक्षर साक्षर बनने की प्रक्रिया में अपना नाम दर्स करा चुके हैं महत्वपून यह है कि अगला लक्ष क्या है और उसे प्राप्त करने के लिए क्या योजनाय प्रस्तावित हैं at the moment we wish number one to continue with our trust in the major Hindi speaking belt number two to increase popular participation thirdly to devolve powers both administrative and financial to the states so that they are in a position to take the mission at the local level give it a more local flavor and bring in more local considerations जी हां साक्षर्ता निश्चित ही एक मिशन है एक संकल्प है एक ऐसा संकल्प जो समाज के हर वर्प को एक नई ताकत एक नई उर्जा प्रदान करता है विक्सित करता है Total Literacy Campaign has been a total campaign in the sense that it is not only a governmental campaign but there are non-governmental organizations, there are volunteers and there are district machineries which are totally and actively involved in this. Now this kind of a cooperation which is one could call a total societal response must continue and if it continues the future is very very bright. तुम भी बुधिया दी दी पड़ो पड़ो मंगल पड़ो समारू बुधिया दी दी पड़ो तुम भी बुधिया दी दी पड़ो सोशन में तो दिन गुजर गई आप तो सब कोई जागो सोशन में तो दिन गुजर गई अप तो सब कोई जागो पड़ोलिको भाई जिरी देना पड़ोलिको जी आआइए काका गगा पड़ोलिको जी आइए काका गगा पड़ोलिको जी